Hello everyone, welcome to Boson Meditech and I am Ravindra Pathak. Guys, अगर आप लोग एमबीबीएस स्टडी अब्रॉड से करने की प्लानिंग कर रहे हैं 2024 में और आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि किस कंट्री में आपको जाना चाहिए according to NMC criteria, according to your budget, इसके अलावा और भी सारी चीज़ें हैं, because her year every year countries की पॉलिसीज़ चेंज होती हैं, पॉलिसीज़ अपडेट होती है, सिचुएशन डिफर करता है, बहुत सारी चीज़ें हैं, किस कंट्री के लिए क्या eligibility है, क्या एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है, कहाँ सबसे ज़्यादा बच्चे गए हैं, किस कंट्री की डिग्री वर्ल्ड वाइड वैलिड है, बहुत सारे आप लोगों के डाउट्स होते हैं। आज मैं कोशिश करूंगा इस वीडियो के थ्रू आपके जो भी डाउट हैं वो क्लियर हो सके। अगर आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो I hope कि आपके डाउट्स क्लियर हो सकें। और अगर आप अब्रॉड के किसी भी मेडिकल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने की प्लानिंग कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपके रीजनेबल चार्जेस में एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट हो, आप मिनिमम फिफ्टी थाउजेंड सेव करना चाहते हैं कंसल्टेंसी चार्ज में, ओटीसी चार्ज में, तो आप हमें चूज़ कर सकते हैं MBBS स्टडी अब्रॉड एडमिशन के लिए। Because guys हमारे थ्रू आपका रीजनेबल चार्ज में एडमिशन होता है और आप जिस भी यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट करते हैं उस यूनिवर्सिटी के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं हम आपको ट्रांसपेरेंसी के साथ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। काफ़ी बच्चे ऐसे होते हैं जिनका बजट इतना ज़्यादा नहीं होता है, वो अपने बजट के अकॉर्डिंग कोई यूनिवर्सिटी चाहते हैं। वो चाहते हैं कि जो भी बजट है सिक्स ईयर में जो भी बजट है वो उसको इक्वल पता होना चाहिए, because very करती है, कई बार डॉलर के रेट अप डाउन हुए तो बजट अप डाउन होता है। तो बच्चे चाहते हैं कि चलो एक दो लाख रुपए ऊपर नीचे हो तो वो हम मैनेज कर लेंगे, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि आपको बताया बहुत कम जाता है और जब आप पहुंचते हैं तो चीज़ें सरप्राइज होती है। आपके बजट के अकॉर्डिंग कौन सी यूनिवर्सिटी आपको चूज़ करना चाहिए, सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, because budget matter करता है। जिस भी यूनिवर्सिटी को आप सिलेक्ट करते हैं उस यूनिवर्सिटी का बजट सबसे पहले आप जानते हैं, क्योंकि बजट पहले आता है। अगर आप बजट ही अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, उस यूनिवर्सिटी का बजट जो है अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो वहाँ आप एडमिशन नहीं लेंगे। तो मैटर सबसे पहले बजट करता है, उस बजट में यूनिवर्सिटी डिसेंट कौन सी है फिर आप सिलेक्ट करते हैं। तो हम ये सारी चीज़ें भी डिस्कस करेंगे, वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो थोड़ा बड़ा होने वाला है। अब हम बात करते हैं पॉपुलर कंट्रीज़ की, कौन कौन सी पॉपुलर कंट्रीज़ है, कहाँ कहाँ लास्ट ईयर बच्चे गए और कहाँ आपको 2024 में जाना चाहिए। अगर हम पॉपुलर कंट्रीज़ की बात करें तो सबसे पहले कंट्री में आती है रशिया। रशिया इसलिए पहले आती है क्योंकि लास्ट ईयर भी सबसे ज़्यादा बच्चे रशिया में गए हैं और रशिया काफ़ी पॉपुलर डेस्टिनेशन है। हम रशिया के बारे में बात करें तो रशिया की कैपिटल सिटी मॉस्को है और रशिया में रशियन लैंग्वेज बोली जाती है और रशिया की टोटल पॉपुलेशन अप्रॉक्स 16 करोड़ है। रशिया की करेंसी रूबल है, 90 पैसे के इक्वल 1 रूबल है। ये हो गई रशिया की बात। अगर आप रशिया के किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो ट्रैवल टाइम कितना रहने वाला है, जब भी आप उस कंट्री में जाएंगे तो आपका ट्रैवल टाइम कितना होगा।
सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि रशिया बहुत बड़ी कंट्री है। रशिया के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक जाने के लिए आपको 20 से 25 घंटे, 30-30 घंटे लग जाते हैं अगर आप बाय रोड जाते हैं। तो ऐसे में अगर आप मॉस्को के आसपास की कोई यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करते हैं, like Kursk state university select करते हैं, तो आप डायरेक्ट मॉस्को जाएंगे। मॉस्को का ट्रैवल टाइम आपका इंडिया से डायरेक्ट फ्लाइट लेके जाएंगे सिक्स आवर थर्टी मिनट्स का है। उसके बाद आप बाय रोड यूनिवर्सिटी तक जाते हैं और डिपेंड करता है कि कौन सी यूनिवर्सिटी कौन सी सिटी मॉस्को के कितने नज़दीक है, कितने दूर है, फिर आपका बाय रोड ट्रेवल टाइम उतना लगेगा। अगर आप नॉर्दर्न पार्ट में जा रहे हैं, like northern state medical university choose कर रहे हैं, Siberian state medical university choose कर रहे हैं, कोई भी यूनिवर्सिटी चूज कर रहे हैं, तो उसके लिए आपका ज़रूरी नहीं कि आप बाय मॉस्को जाए, आप अदर फ्लाइट ले सकते हैं, उज्बेक एयरलाइंस की फ़्लाइट ले सकते हैं जो कि ताशकंद होके जाती है। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करता है कि आप किस मेडिकल यूनिवर्सिटी को रशिया की चूज़ कर रहे हैं। तो ये हो गई रशिया की बात, रशिया की यूनिवर्सिटीज़ की बात, ट्रैवल टाइम की बात। अब हम आते हैं रशिया की मिनिमम बजट और मैक्सिमम बजट। अगर आपका बजट गाइस 2,20,000 ईयरली है कि आप 2,20,000 ईयरली ट्यूशन फी पे करें, आप चाहते हैं कि 15 लाख में ट्यूशन Fees और हॉस्टल आपका कंप्लीट हो जाए 6 ईयर का, तो आप Ural state university, Kemerovo state university, Kabardino Balkarian state university, Tver state medical university, ये वो यूनिवर्सिटी है जो अफोर्डेबल बजट की है, जो रशिया में लोकेटेड है। आप इनमें से कोई भी एक यूनिवर्सिटी चूज कर सकते हैं जिसका tuition fee hostel approx 15 lakh 16 lakh है। इसके अलावा आप 6 ईयर का फूड या अदर चार्जेस सारा कैलकुलेट करेंगे तो टोटल बजट आपका अप्रोक्स 26-27 लाख होगा। इसके अलावा अगर आप इससे ज़्यादा बजट अफोर्ड कर सकते हैं तो समारा स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी है, Bashkir state medical university, Siberian state medical university, northern state medical university, Kursk state university, ये वो यूनिवर्सिटी है जो काफ़ी पॉपुलर है, like Kazan state university, Kazan federal university, Immanuel Kant Baltic federal university, ये वो यूनिवर्सिटी है जो काफ़ी पॉपुलर है और लास्ट ईयर इंडिया से काफ़ी बच्चे इन यूनिवर्सिटीज़ में गए हैं। अगर हम बात करें रशिया में मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ की, तो रशिया में अप्रोक्स 50 प्लस मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां इंडिया से हर साल काफ़ी बच्चे जाते रहे हैं। अगर एनएमसी की लिस्ट देखें, बिकॉज अभी एनएमसी की लिस्ट नहीं है, एमसीआई की लिस्ट होती थी। अगर एमसीआई की लिस्ट के अकॉर्डिंग देखें तो एमसीआई की लिस्ट में अप्रॉक्स 55 मेडिकल कॉलेजेस का नाम था जो रशिया में लोकेटेड है। लेकिन उस टाइम काफ़ी ऐसी कॉलेजेस होती थी एमसीआई के टाइम पे जहां बाइलिंगुअल कोर्सेज प्रोवाइड की जाती थी। लेकिन एनएमसी क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग अभी आपको जिस भी यूनिवर्सिटी में आप जा रहे हैं एंटायर कोर्स इंग्लिश में होना चाहिए, मीडियम ऑफ टीचिंग इंग्लिश। तो इस वजह से काफ़ी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां अब बच्चे नहीं जा रहे हैं एनएमसी आने के बाद, बिकॉज उन्होंने एनएमसी क्राइटेरिया को मीट करना है। तो अगर आप रशिया जा रहे हैं तो ये यूनिवर्सिटीज़ जिनका मैंने नाम लिया, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, Kemerovo state university, Kabardino Balkarian state medical university, Ural state medical university, Oral medical university, ये वो यूनिवर्सिटी है जो अफोर्डेबल बजट की है। तबेर स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी, ये भी अफोर्डेबल बजट की है। इन यूनिवर्सिटीज़ की बजट अप्रोक्स आपका 26 लाख 27 लाख आता है, जिसमें आपका tuition fee, hostel, food, other charges सारा कुछ इंक्लूड है। इसके अलावा अगर आप 35 तक जाना चाहते हैं, 35 लाख तक की बजट की यूनिवर्सिटी चूज़ करते हैं, Bashkir state medical university, Samara state medical university, Siberian state medical university, ये यूनिवर्सिटी आप चूज़ कर सकते हैं। Immanuel Kant Baltic federal university, Immanuel Kant Baltic federal university approx thirty thirty two lakh के बजट की यूनिवर्सिटी है, जिसमें आपका ट्यूशन फ़ी आता है, हॉस्टल, फूड, अदर चार्जेस, ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा Kazan state medical university, Kazan federal university, Kursk state university और भी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसका बजट अप्रोक्स आपका इंक्लूडिंग एवरीथिंग 35 टू 40 लाख जाता है। तो ये वो यूनिवर्सिटीज़ हैं रशिया की जहाँ काफ़ी बच्चे हर साल इंडिया से जाते हैं। इन यूनिवर्सिटीज़ के लिए अगर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखें कि एडमिशन के लिए आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, पीसीबी में आपके मिनिमम मार्क्स 50% होने चाहिए। अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, पीसीबी में आपके 40% मार्क्स होने चाहिए। नीट क्वालिफाई करके जाना मस्ट है। एज लिमिट आप जिस भी ईयर में जा रहे हैं आप 17 ईयर्स के कंप्लीट होने चाहिए। ये सारी चीज़ें हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेके। तो ये बात हो गई गाइस रशिया की। रशिया में अगर हम ओवरऑल बजट देखें, मैं रिपीट कर देता हूँ, अगर आपका बजट ट्यूशन Fees और हॉस्टल को लेके 15 लाख है तो आप कोई भी यूनिवर्सिटी चूज़ कर सकते हैं जो मैंने बताया डिसेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं। अगर आप ज़्यादा बजट की चूज़ कर सकते हैं तो वो भी मैंने आपको बताया किस यूनिवर्सिटी का क्या बजट है। रशिया में टोटल एमबीबीएस स्टडी का कॉस्ट आपका अप्रॉक्स मिनिमम 25-26 लाख है, मैक्सिमम जहां बच्चे जा रहे हैं एक एवरेज 35 टू 40 लाख है। तो ये हो गई रशिया की बात। अगर आप रशिया के किसी भी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एडमिशन के लिए हमें चूज़ कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पे आप मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा रशिया के बारे में कोई डाउट है तो कमेंट के थ्रू आप पूछ सकते हैं। अब बात करते हैं गाइस रशिया की डिग्री को लेके, कोर्स ड्यूरेशन को लेके, मीडियम ऑफ टीचिंग को लेके। रशिया में आपको सिक्स ईयर का कोर्स प्रोवाइड किया जाता है जिसमें वन ईयर के इंटर्नशिप इंक्लूड है, इंटीग्रेटेड इंटर्नशिप होती है। इसके अलावा entire course medium of teaching English में आपको प्रोवाइड किया जाता है। डिग्री वर्ल्ड वाइड वैलिड है। डिग्री वर्ल्ड वाइड वैलिड की बात यहाँ आती है तो एक चीज़ ज़रूर आप चेक करें, जिस भी यूनिवर्सिटी में आप जा रहे हैं वो डब्ल्यू एच ओ के लिस्ट में है या नहीं है, E C F M G listed है या नहीं है, क्योंकि डिग्री तभी वर्ल्ड वाइड होगी जब आप जिस यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं वो यूनिवर्सिटी डब्ल्यू एच ओ के लिस्ट में हो, ई सी एफ एम जी के लिस्ट में हो तभी। क्योंकि कुछ ऐसी मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ भी हैं रसिया में जो पॉपुलर हैं, जहाँ काफ़ी बच्चे गए हैं, लास्ट ईयर भी बच्चे गए, लेकिन वो अभी तक डब्ल्यू एच ओ के लिस्ट में नहीं है। तो आप जानना चाहें अगर कौन सी यूनिवर्सिटी डब्ल्यू एच ओ के लिस्ट में है तो आप world directory of medical school की वेबसाइट खोल के वहाँ पे यूनिवर्सिटी नाम सर्च कर सकते हैं। गाइस अब बात करते हैं सेकेंड कंट्री की। सेकेंड कंट्री की अगर हम बात करें तो बात आती है uzbekistan की।
uzbekistan काफ़ी पॉपुलर डेस्टिनेशन हो गया लास्ट टू थ्री ईयर में, बिकॉज अभी सबसे ज़्यादा बच्चे अगर रशिया के बाद देखें तो uzbekistan जा रहे हैं। फर्स्ट नंबर पे रशिया, सेकंड नंबर पे uzbekistan. uzbekistan में आप एमबीबीएस स्टडी करने के लिए जाते हैं तो कोर्स ड्यूरेशन क्या है, मीडियम ऑफ टीचिंग और आपका मिनिमम मैक्सिमम बजट कितना होना चाहिए, ये हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम बात करते हैं as a country Uzbekistan. Uzbekistan की कैपिटल सिटी ताशकंद है और uzbekistan की टोटल पॉपुलेशन अप्रॉक्स 3.5 करोड़ है। uzbekistan में लोकल लैंग्वेज उज्बेकी लैंग्वेज बोली जाती है और रशियन लैंग्वेज भी बोली जाती है, बिकॉज ये पहले रशिया का पार्ट था तो अभी भी रशियन इन्फ्लुएंस है uzbekistan पे। इसके अलावा रशियन लोग खाली टाइम में पढ़ना पसंद करते हैं, लिटरेसी रेट अच्छा है, इसलिए वहाँ पे क्राइम रेट काफ़ी कम है। अगर हम ट्रैवल टाइम की बात करें तो इंडिया से, दिल्ली से आप डायरेक्ट फ्लाइट लेके जाते हैं उज्बेक एयरलाइंस की या इंडिगो की, तो आपका ट्रैवल टाइम अप्रोक्स थ्री आवर का होता है। 1500 किलोमीटर का डिस्टेंस है इंडिया टू uzbekistan का। uzbekistan की लोकल करेंसी उज्बेक सोम है और अगर आप उज्बेक सोम देखेंगे 138 उज्बेक सोम टू 140-45 उज्बेक सोम इक्वल है 1 आईएनआर के। तो वहाँ की करेंसी हमारे अकॉर्डिंग काफ़ी सस्ती है, आईएनआर के अकॉर्डिंग काफ़ी वीक है uzbekistan करेंसी। इसके अलावा uzbekistan की अब हम मेडिकल कॉलेजेस की बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। uzbekistan के लिए आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए, किसी भी मेडिकल कॉलेज में अगर आप एडमिशन ले रहे हैं तो आपका पीसीबी में 50% मिनिमम होने चाहिए for general category. Other category PCB में आपके 40% मार्क्स होने चाहिए, नीट क्वालिफाई करके जाना मस्ट है। एज लिमिट मिनिमम आपके 17 ईयर्स के आप कंप्लीट होने चाहिए, आप जिस भी ईयर में जा रहे हैं। कोर्स ड्यूरेशन की बात करें तो uzbekistan में भी 6 ईयर का एमबीबीएस का कोर्स आपको प्रोवाइड किया जाता है। कोर्स ड्यूरेशन 6 ईयर है, 1 ईयर की इंटर्नशिप, इंटीग्रेटेड इंटर्नशिप इंक्लूड है। इसके अलावा एंटायर कोर्स आपको मीडियम ऑफ टीचिंग इंग्लिश में प्रोवाइड किया जाता है। अगर हम डिग्री की बात करें तो 6 ईयर में आपको जनरल फिजिशियन की डिग्री प्रोवाइड करती है। और आप uzbekistan के जो जो कॉलेजेस का मैं नाम लूँगा, अगर इनमें से किसी में भी एडमिशन लेते हैं तो डिग्री वर्ल्ड वाइड वैलिड है। जहाँ डिग्री वर्ल्ड वाइड वैलिड की बात आती है तो आप जिस भी कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं उस टाइम आप ये जरूर एक बार चेक करें कि डब्ल्यू एच ओ के लिस्ट में वो यूनिवर्सिटी कॉलेज है या नहीं है। World directory of medical school के वेबसाइट पे जाके सर्च ऑप्शन आता है, उसमें आप यूनिवर्सिटी का नाम टाइप करके सर्च करेंगे, अगर वहाँ पे वो यूनिवर्सिटी लिस्ट में आती है, स्पॉन्सरशिप में ई सी एफ एम जी के आती है, तो इस, इसका मतलब है उसकी डिग्री वर्ल्ड वाइड वैलिड है। तो uzbekistan की अगर हम बात करें तो 19 मेडिकल कॉलेज डब्ल्यू एच ओ के लिस्ट में है। उसमें से मैं ऐसी 5 मेडिकल कॉलेज आपको बताऊंगा जो पॉपुलर है, जिसका बजट, एवरेज बजट कितना है और क्या है। स्टार्ट करते हैं हम अंडीजन स्टेट मेडिकल इंस्टीट्यूट से। अंडीजन स्टेट मेडिकल इंस्टीट्यूट की डिग्री वर्ल्ड वाइड वैलिड है।
W H O listed institute है ये। और इस इंस्टीट्यूट में आपका कोर्स ड्यूरेशन सिक्स ईयर का है, मीडियम ऑफ टीचिंग इंग्लिश है, जनरल फिजिशियन की डिग्री प्रोवाइड करती है। ये uzbekistan के एंडीजन सिटी में लोकेटेड है। ताशकंद से एंडीजन सिटी की डिस्टेंस अप्रोक्स 350 किलोमीटर है। और एंडीजन स्टेट मेडिकल इंस्टीट्यूट काफ़ी ओल्ड मेडिकल इंस्टीट्यूट है uzbekistan की, 1955 में स्टैब्लिश्ड हुई थी। तो ये एंडीजन स्टेट मेडिकल इंस्टीट्यूट की बात हो गई। Tuition fees thirty five hundred dollar approx है और हॉस्टल आप six hundred dollar approx yearly pay करते हैं। अगर आप इसका बजट कैलकुलेट करेंगे, सिक्स ईयर की tuition fees, hostel, other charges, food, तो आपका average budget thirty two lakh to thirty three lakh होगा। सेकेंड नंबर पे आता है Fergana state medical institute of public health. ये भी नियर बाय एंडीजन सिटी है, फरगाना सिटी में लोकेटेड है और दोनों सिटी की डिस्टेंस अप्रोक्स 40 टू 50 किलोमीटर का है। ये medical institute Fergana state medical institute की ट्यूशन फी 3500 डॉलर है, 650 डॉलर हॉस्टल का है। इसके अलावा medium of teaching entire course English में, सिक्स ईयर का कोर्स ड्यूरेशन है, इंटर्नशिप इंक्लूड है, इंटीग्रेटेड इंटर्नशिप। इंटीग्रेटेड इंटर्नशिप मैं आप लोगों को बार बार इसलिए बोल रहा हूँ बिकॉज एनएमसी क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग आपका सेपरेट इंटर्नशिप होना चाहिए। तो इंटीग्रेटेड इंटर्नशिप को अगर एनएमसी नहीं मानती है तो रशिया हो या uzbekistan हो, जिस जिस कंट्री में सिक्स ईयर का कोर्स ड्यूरेशन है, जहाँ इंटीग्रेटेड इंटर्नशिप है, वहाँ आपका कोर्स ड्यूरेशन six plus one year का होगा। इसका मतलब है सात साल का कोर्स ड्यूरेशन होगा। ये चीज़ें हो गई फरगाना स्टेट मेडिकल इंस्टीट्यूट के बारे में। इसके अलावा फिर वहाँ की पॉपुलर ताशकंद मेडिकल अकेडमी है, टीएसडीआई है, Tashkent state dental institute. TSDI Tashkent state dental institute नाम है, लेकिन यहाँ मेडिसिन की पढ़ाई होती है, मेडिसिन की डिग्री प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी है। तो ये uzbekistan की वो पांच पॉपुलर मेडिकल कॉलेज है जहाँ लास्ट ईयर इंडिया से काफ़ी बच्चे गए हैं, अभी काफ़ी बच्चे वहाँ पे स्टडी कर रहे हैं। ये uzbekistan की बात हो गई गाइस। यहाँ एक चीज़ मैं आपको ज़रूर क्लियर करना चाहूँगा कि आप रशिया चूज़ करें, uzbekistan चूज़ करें या आने वाले जो अभी आगे मैं कंट्रीज़ के बारे में बताऊंगा, हर कंट्री के अपने एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है, वो भी डिस्कस करेंगे। हर यूनिवर्सिटी के अपने एडवांटेज और डिसएडवांटेज होते हैं। जाने से पहले यूनिवर्सिटी के बारे में सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन गेन करें, कहाँ क्या है, क्या प्रॉब्लम आई है, क्योंकि छोटे मोटे इशूज़ स्टार्टिंग में हर जगह आते हैं। और आप किसी भी यूनिवर्सिटी के बारे में क्रिस्टल क्लियर जानना चाहते हैं तो आप हमें कॉल करके पूछ सकते हैं, हमारे थ्रू एडमिशन प्रोसेस आप स्टार्ट कर सकते हैं। रशिया की बात हो गई, uzbekistan की बात हो गई। uzbekistan में अगर हम टोटल बजट की बात करें तो आप किसी भी मेडिकल कॉलेज में जा रहे हैं तो उसमें आपका एवरेज बजट 32 लाख 33 लाख होना चाहिए, ताशकंद मेडिकल अकेडमी को छोड़ के, क्योंकि ताशकंद मेडिकल अकेडमी में हॉस्टल फैसिलिटी आपको सेकेंड ईयर से प्रोवाइड नहीं की जाती। अभी जिस टाइम मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस वीडियो के थ्रू, अभी तक वहाँ पे हॉस्टल रिलेटेड इशूज़ हैं, तो बच्चे अपार्टमेंट या फ्लैट में रहते हैं। अपार्टमेंट और फ्लैट में अगर आप रहेंगे तो आपका ईयरली एक लाख से लेके सवा lakh, one lakh to twenty five thousand इंक्रीज हो जाएगा। तो अप्रोक्स आपका बजट, अगर आप हॉस्टल में नहीं रहते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी में, तो आपका अप्रोक्स 40 लाख बजट जाएगा। 5 से 6 लाख बजट आपका इंक्रीज हो जाता है सिर्फ आप अपार्टमेंट या फ्लैट में रहते हैं। डिपेंड करता है लोकेशन, किस कितने बी एच के का आप फ्लैट ले रहे हैं, कितने बी एच के की आप फ्लैट ले रहे हैं, डिपेंड करता है आप किस लोकेशन पे फ्लैट ले रहे हैं और कितने बी एच के की फ्लैट ले रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तभी आप लोगों को मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि क्रिस्टल क्लियर इन्फॉर्मेशन आप गेन करें जिस भी कंसल्टेंसी के थ्रू आप एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, सो that आगे आपकी स्टडी जर्नी हैसल फ्री हो। अगर आपका बजट ज़्यादा नहीं है, जो भी आपका बजट है उस बजट के अकॉर्डिंग ही आपकी स्टडी कंप्लीट हो, क्योंकि वैसे भी बजट जिस टाइम आप एडमिशन लेते हैं उस टाइम डॉलर का रेट क्या है, या उस कंट्री जिस कंट्री में जा रहे हैं उस कंट्री में उस टाइम लोकल करेंसी का रेट क्या है, ये चीज़ें तो वेरी करती ही है। और आगे पाँच छः साल का कोर्स है, मेडिसिन की स्टडी आप छः साल की कर रहे हैं, तो छः साल में ज़रूरी नहीं कि आगे अभी डॉलर का रेट जो चल रहा है आगे भी वही हो, या फिर जो उस कंट्री की लोकल करेंसी का रेट चल रहा है वो भी आगे ही हो। ये सब चीज़ें भी मैटर करती है। अब हम बात करते हैं थर्ड कंट्री की। अगर थर्ड कंट्री की बात करें तो नाम आता है बांग्लादेश। बांग्लादेश काफ़ी पॉपुलर डेस्टिनेशन है बिकॉज वहाँ की स्टडी काफ़ी अच्छी मानी जाती है, वहाँ का क्लिनिकल काफ़ी अच्छा होता है। लेकिन काफ़ी चीज़ें अच्छी हैं तो कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जिस वजह से बच्चे नहीं जा पाते हैं। वो है वहाँ की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्योंकि वहाँ की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बाकी कंट्रियों से थोड़ा हटके है। हम आगे डिस्कस करेंगे, पहले हम बांग्लादेश के बारे में डिस्कस करते हैं। बांग्लादेश हमारी नेबरिंग कंट्री है और बांग्लादेश की टोटल पॉपुलेशन अप्रॉक्स 16 करोड़ है। अगर हम बांग्लादेश की ट्रैवलिंग टाइम की बात करें तो आप दिल्ली से डायरेक्ट फ्लाइट लेके जाते हैं तो अप्रॉक्स थ्री आवर का आपका ट्रैवल टाइम होता है। आप कैलकाटा से जाते हैं तो बाय रोड भी जा सकते हैं, ट्रेन भी जाती है और वहाँ से फ्लाइट भी जाती है। तो डिपेंड करता है कि आप कैलकाटा से जा रहे हैं, इंडिया के किस सिटी से ट्रैवल कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग आपका टाइम ड्यूरेशन होगा। बांग्लादेश में लोकल लैंग्वेज बांग्लादेशी बोली जाती है और वहाँ का लोकल करेंसी बांग्लादेशी टका है। तो ये हो गई बांग्लादेश की बात। अब बांग्लादेश की जो पॉपुलर कॉलेजेस हैं उसको हम जान लेते हैं। बांग्लादेश में पॉपुलर मेडिकल कॉलेज काफ़ी पॉपुलर कॉलेज है, Dhaka international medical college, Anwar Khan modern medical college, ये वो कॉलेजेस हैं जो ढाका बांग्लादेश की कैपिटल सिटी में लोकेटेड है। यूएस बांग्ला मेडिकल कॉलेज ये थोड़ा आपको बांग्ला ढाका से 20 किलोमीटर आगे जाते हैं तो लोकेटेड है। इसके अलावा वहाँ पे अगर हम देखें तो ओनली वुमेन्स मेडिकल कॉलेजेस भी है जहाँ सिर्फ गर्ल्स पढ़ती है, ओनली वुमेन्स मेडिकल कॉलेजेस हैं। ये चीज़ें हो गई। अब हम बात करते हैं कि अगर आप इन मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन लेते हैं तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। गाइस, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ही मैटर करता है, जिस वजह से इंडिया से जो बच्चे हैं कम जाते हैं, ज़्यादातर बच्चे जाना चाहते हैं लेकिन वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट नहीं कर पाते, बिकॉज वहाँ पे आपका ईयर गैप नहीं होना चाहिए।
आप जिस भी ईयर में जा रहे हैं उस ईयर में आप एक साल का अगर आपने ड्रॉप लिया, एक साल का गैप है तो आप जा सकते हैं, अदरवाइज नहीं जा सकते। टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ में ईयर गैप नहीं होना चाहिए और पीसीबी में आपके मिनिमम मार्क्स 60% होने चाहिए और सेपरेटली सिर्फ बायो में आपके 60% या एबव होना चाहिए, डिपेंड करता है कॉलेज टू कॉलेज। अगर हम बजट की बात करें तो बजट अप्रोक्स आपका 40 लाख 45 लाख की बजट में एक आपको अच्छी मेडिकल कॉलेज बांग्लादेश की मिलती है। अब उसमें से आपको 50%, 60% ट्यूशन फी फर्स्ट ईयर में ही पे करना होता है। तो ये वो चीज़ें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है या बजट है, जो बजट ज़्यादातर बच्चे अफोर्ड नहीं कर पाते या फिर उनका ईयर गैप होता है या ड्रॉप लिए होते हैं, क्योंकि काफ़ी बच्चे ऐसे होते हैं जो ड्रॉप लेते हैं एक दो साल सो that उनको इंडिया में सीट मिल जाए। इस वजह से काफ़ी बच्चे बांग्लादेश नहीं जा पाते। अगर हम बांग्लादेश में स्टडी पैटर्न देखें तो काफ़ी अच्छा है, क्लाइमेट इंडिया जैसा है, बीमारियां आपको इंडिया जैसी मिलती है, क्लिनिकल काफ़ी अच्छा होता है। और बांग्लादेश का कोर्स ड्यूरेशन फाइव ईयर का है, फाइव ईयर आपकी स्टडी होगी और सेपरेटली आपका वन ईयर का इंटर्नशिप है, लॉक बुक बेस्ड इंटर्नशिप होती है और रियल कैडेवर मिलता है आपको बांग्लादेश में। इसलिए बांग्लादेश का एफएमजी पासिंग परसेंटेज काफ़ी अच्छा होता है as compare to other country. ये हो गई बांग्लादेश की बात। अगर आप बांग्लादेश जाना चाहते हैं तो दो तीन चीज़ों का आपने ध्यान में रखना है। एक तो ईयर गैप नहीं होना चाहिए, पीसीबी में आपके 60% या एबव मार्क्स होने चाहिए, सेपरेटली या बायो में आपके 60% या एबव मार्क्स होने चाहिए। इसके अलावा आपका टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ में ईयर गैप नहीं होना चाहिए। ये चीज़ें हैं, आप इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बांग्लादेश चूज़ कर सकते हैं। एडमिशन के लिए आप हमें चूज़ कर सकते हैं। बांग्लादेश में मिनिमम बजट आपका 32 लाख, 33 लाख है, मैक्सिमम बजट 40 लाख, 45, 50 लाख तक आपका होता है। बांग्लादेश के मेडिकल कॉलेजेस की भी डिग्री वर्ल्ड वाइड वैलिड है। मैं फिर आपको यहाँ पर रिपीट करूँगा कि जिस भी कॉलेज में आप एडमिशन ले रहे हैं एक बार ये ज़रूर चेक कर लें कि वो कॉलेज डब्ल्यू एच ओ के लिस्ट में है या नहीं है। गाइस अब बात करते हैं हम फोर्थ कंट्री की। MBBS study abroad 2024 fourth country Kazakhstan. Kazakhstan भी पॉपुलर डेस्टिनेशन है, इंडिया से हर साल काफ़ी बच्चे कजाकिस्तान भी जाते हैं एमबीबीएस स्टडी के लिए। और कजाकिस्तान की कैपिटल सिटी अस्ताना है, सेकंड कैपिटल सिटी हम अलमाटी को बोल सकते हैं। कजाकिस्तान की टोटल पॉपुलेशन अप्रोक्स 2 करोड़ है और कजाकिस्तान में लोकल लैंग्वेज कजाक लैंग्वेज बोली जाती है, रशियन लैंग्वेज भी बोली जाती है, क्योंकि कजाकिस्तान पहले रशिया का पार्ट था तो रशियन इन्फ्लुएंस अभी भी है। लोकल करेंसी कजाक टेंगे है। ये हो गई कजाकिस्तान की बात। अब बात करते हैं ट्रैवल टाइम की। अगर आप इंडिया से डायरेक्ट फ्लाइट लेके अलमाटी सिटी जाते हैं, अलमाटी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे जाते हैं, तो थ्री आवर थर्टी मिनट का आपका ट्रैवल टाइम होता है। मैं अलमाटी इसलिए बोल रहा हूँ गाइस क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कजाकिस्तान की सेकंड कैपिटल सिटी आप अलमाटी मान सकते हैं। अलमाटी की कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है और अलमाटी होके ही ज़्यादातर बच्चे अदर अदर सिटीज़ में जाते हैं जहाँ उनके कॉलेजेस होते हैं। अगर हम कजाकिस्तान में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो फॉर जनरल कैटेगरी पीसीबी में 50% मार्क्स होना चाहिए, अदर कैटेगरी 40% मार्क्स होने चाहिए। नीट क्वालिफाई करके जाना मस्ट है। मिनिमम एज लिमिट 17 ईयर्स के आप होने चाहिए।
कजाकिस्तान में अगर हम कोर्स ड्यूरेशन की बात करें तो फाइव प्लस वन है। अगर आपको एमडी फिजिशियन की डिग्री चाहिए तो फाइव प्लस टू करना पड़ेगा, पाँच साल की स्टडी और दो साल की इंटर्नशिप। अदरवाइज फाइव ईयर का कोर्स, वन ईयर की अभी इंटर्नशिप है। आगे एनएमसी इस इंटर्नशिप को मानती है, वो एक साल की या दो साल की बोलेगी, वो बात की बात है। फिलहाल फाइव प्लस वन या आपका फाइव प्लस टू हो सकता है। कजाकिस्तान की अगर हम पॉपुलर मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो कजाकिस्तान की popular medical universities West Kazakh Marat Ospanov medical university जो कजाकिस्तान के एक्टोबे सिटी में लोकेटेड है। South Kazakh medical academy Kazakhstan के सेमकंद सिटी में लोकेटेड है, जिसको हम सिकमा के नाम से जानते हैं। कजाक नेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी जो कजाकिस्तान के अल्माटी सिटी में लोकेटेड है। Semey state medical university Semey city में लोकेटेड है। Astana medical university Astana city capital city में लोकेटेड है। इन मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ के लिए आपका अप्रोक्स बजट, अगर हम कजाक नेशनल को छोड़ दें तो बाकी चारों के लिए आपका थर्टी थर्टी टू लाख होना चाहिए, tuition fees, hostel, food and आपके other charges. Kazakh national medical college के लिए आपका अप्रोक्स बजट थर्टी फाइव लाख से फोर्टी लाख होना चाहिए। अलमाटी सिटी में कॉस्ट ऑफ लिविंग एक्सपेंसिव है, यहाँ पे हॉस्टल आपको नहीं मिलते हैं तो फ्लैट या अपार्टमेंट में रहना पड़ सकता है। और कजाक नेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी की ट्यूशन फ़ी 24 लाख टेंगे है, ट्यूशन फ़ी भी थोड़ा ज़्यादा है as compare to other universities. तो कजाकिस्तान में आपका मिनिमम बजट अगर आप कैलकुलेट करेंगे बाकी कॉलेजेस के लिए तो 30 लाख 32 लाख अप्रोक्स होगा। बाकी कजाक नेशनल के लिए आपका थोड़ा ज़्यादा होगा। आपको किसी भी कॉलेज के बारे में सेपरेटली जानना है, बजट, ट्यूशन Fees क्या है, तो आप मुझसे कॉल करके पूछ सकते हैं, कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं, एडमिशन के लिए आप हमें डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। कजाकिस्तान में अगर हम डिग्री की बात करें तो फाइव प्लस वन में आपको एमबीबीएस डिप्लोमा की डिग्री देती है। अगर आपको एमडी फिजिशियन की डिग्री चाहिए तो आपको फाइव प्लस टू ईयर का कोर्स करना चाहिए, करना पड़ेगा, दो साल की इंटर्नशिप करनी पड़ेगी। और एमडी फिजी अगर आप world directory of medical school की वेबसाइट पे देखेंगे तो एमडी फिजिशियन की डिग्री आपकी होगी, तभी आप यूके यूएस जाने के लिए एलिजिबल होंगे। अगर आपको यूएसएमएलई देना है, यूके पी लैब देना है, तो आपको एमडी फिजिशियन की डिग्री चाहिए होती है। तो ये हो गई गाइस कजाकिस्तान की बात। अगर कोई इन्फॉर्मेशन छूट गई हो, मिस हो गया हो, तो आप मुझसे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं। फिफ्थ कंट्री की बात करें तो हम बात करेंगे किर्गिस्तान की। किर्गिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर गाइस मैं पहले बता दूं इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, इतनी डेवलप कंट्री नहीं है। लेकिन अगर हम किर्गिस्तान की बात करें तो टोटल पॉपुलेशन अप्रोक्स 65 लाख है और किर्गिस्तान की कैपिटल सिटी बिश्केक है। किर्गिस्तान की अगर हम पॉपुलर मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस की बात करें तो Russian Slavic medical university, Osh state medical university, Jalalabad medical university, international school of medicine, ये वो है, ये कॉलेजेस हैं जो पॉपुलर है, जहाँ इंडिया से काफ़ी बच्चे गए हैं। आईएमयू इंटरनेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी, ये भी ये और आईएसएम प्राइवेट है जहाँ बच्चे पढ़ रहे हैं लेकिन रिव्यू ज़्यादा अच्छा नहीं बताते। आईएसएम का तो फिर भी बताते हैं अच्छा, आईएमयू का इतना अच्छा रिव्यू नहीं है। तो अगर आप किर्गिस्तान जा रहे हैं तो किर्गिस्तान के किसी भी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले उस कॉलेज के बारे में अच्छे से रिसर्च करें, उनके हॉस्पिटल्स हैं या नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, किस सिटी में लोकेटेड है, एफएमजी पासिंग परसेंटेज क्या है, ये बातें ज़रूर एक बार अच्छे से जिसके थ्रू भी आप एडमिशन ले रहे हैं तो डिस्कस करें। किसी सेपरेटली आपको यूनिवर्सिटी के बारे में जानना है तो मुझसे कॉल करके पूछ सकते हैं, हमसे जान सकते हैं। किर्गिस्तान की कोर्स ड्यूरेशन की बात करें तो सिक्स ईयर का कोर्स ड्यूरेशन है, फाइव प्लस वन आपका कोर्स ड्यूरेशन होगा। Medium of teaching entire course आपको इंग्लिश में प्रोवाइड की जाती है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें किर्गिस्तान की, for general category 50% marks PCB में, फॉर अदर कैटेगरी 40% मार्क्स पीसीबी में चाहिए। नीट क्वालिफाई करके जाना मस्ट है। एज लिमिट 17 इयर्स के आप कंप्लीट होने चाहिए जिस भी ईयर में जा रहे हैं। किर्गिस्तान में आपको किसी भी मेडिकल कॉलेज के लिए एवरेज बजट 30 लाख टू 32 लाख चाहिए। अगर आप आईएसएम की ट्यूशन फ़ी देखें इंटरनेशनल मेडिकल स्कूल की तो 5000 डॉलर है। इसके अलावा बाकी कॉलेजेस के आपको पैकेज प्रोवाइड किया जाता है। फर्स्ट ईयर में seven thousand dollar including hostel, food, tuition fee, other charges, तो ऐसे पैकेजेस आपको दिए जाते हैं। सेपरेटली किसी भी कॉलेज के बारे में जानना है, किसी भी यूनिवर्सिटी के बारे में जानना है किर्गिस्तान के, तो आप हमसे कॉल करके पूछ सकते हैं, यूनिवर्सिटी के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। गाइस, इसके अलावा कोई भी अगर क्वेरी है, इन्फॉर्मेशन मिस हुई हो मुझसे, या कुछ लगता है आपको कि हमारे थ्रू कुछ गलत इन्फॉर्मेशन आपको दिया है, तो आप कमेंट के थ्रू हमसे पूछ सकते हैं, हमें बता भी सकते हैं। सेपरेटली किसी भी कंट्री के बारे में और इन्फॉर्मेशन चाहिए, एडमिशन लेने से पहले सारी चीज़ें एक बार डिस्कस करें। जिसके थ्रू भी आप एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं, अच्छे से एनएमसी क्राइटेरिया को समझे। एनएमसी क्राइटेरिया में यूनिवर्सिटी कंट्री फिट बैठ रही है नहीं बैठ रही है, आप जिस यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं, जिस कंट्री में जा रहे हैं, वो कंट्री यूनिवर्सिटी एनएमसी क्राइटेरिया को मीट कर रही है नहीं कर रही है, सारी चीज़ें अच्छे से सोच समझ के डिसीजन लेने के बाद आप एडमिशन प्रोसेस किसी भी कंसल्टेंसी के थ्रू स्टार्ट करें। आप अगर हमें चूज़ करते हैं तो हम डे वन सारी चीज़ें आपको स्पष्ट क्रिस्टल क्लियर बता के चलते हैं, सो दैट आपको ऐसा ना लगे कि आपने गलत कंसल्टेंट चूज़ कर लिया, कोई ऐसी कंट्री चूज़ कर ली जो बाद में आप रिग्रेट कर रहे हैं। और हम आपको हमेशा सजेस्ट करते हैं, हम आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं अकॉर्डिंग टू योर बजट, या आप किस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हमको मीट कर रहे हैं, किस कंट्री में आप जा सकते हैं, हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं, डिसीजन आपका खुद होता है। इसके अलावा कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए गाइस, कॉल करके पूछ सकते हैं। एडमिशन के लिए आप हमें डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.